Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel PANACEA for COMPETITIVE EXAMINATIONS and I am Piyush. तो इस पर्टिकुलर सेशन में हम देखने वाले हैं जो आपका IRMS, अभी ये मैंने आपको बताया था कि IRMS की पोस्ट जो है क्रिएट हो चुकी है। नाउ इसमें कितनी वैकेंसीज हैं ये भी आपका ऑफिशियल गैजेट ऑफ इंडिया में आ चुका है। तो इसमें देखते हैं क्या कुछ चीज़ें हैं। सबसे पहले इसमें कितनी वैकेंसीज हैं और कौन सी पोस्ट के लिए हैं, अभी वैकेंट कितनी है, है ना, और कितनी आपकी भरी जाएंगी फ्रॉम द एग्जामिनेशन, वो हम यहाँ पे देख रहे होंगे। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पे आ जाता हूँ। उम, देखो लायबिलिटी फॉर सर्विस आपकी, ये सब तो खैर आपका कहीं भी आपको जाना होगा, प्रोबेशन का टाइम होता है पहले, ये सब चीज़ें हैं और कौन से लेवल में है ये सब की बात करते हैं पहले, है ना। देखो यहाँ पे आपका ग्रेड ऑफ ड्यूटी पोस्ट है एपेक्स, then आपका ये chairman and chief executive officer होंगे डीजी लेवल पे, इनका लेवल 17 है और इनकी सैलरी जाएगी 2,25,000 और नंबर ऑफ पोस्ट इसमें 7 है, ठीक है। अब देखो आपको यहाँ पे इसमें रिक्रूटमेंट नहीं मिलेगा, ना तो आपको इसमें मिलने वाला है, ना इसमें मिलने वाला है, ना इसमें मिलने वाला है। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट की बात हो रही है ना, तो वो लेवल 10 में मिलता है। कभी भी याद रखना, अगर आप, अ, ग्रुप ए में जा रहे हो ग्रे-, अ, तो फिर आपको पहला लेवल 10 ही मिलेगा। ये सब प्रमोशन से ही आते हैं, तो सीधा आप उसी पे चलते हैं, ठीक है। चलो आपका जो प्रमोशन, आपका जो, अ, डायरेक्ट वैकेंसी आएगी वो आएगी जूनियर टाइम स्केल की, ठीक है। अ, कौन सी होगी आपकी जूनियर टाइम स्केल की, असिस्टेंट मैनेजर की डेजिग्नेशन होगी एंड आपका लेवल 10 होगा। सैलरी आपकी 56,100 जो बेसिक पे होता है, देन आपको जो भी इस पे, अ, अलाउंसेस वगैरह मिलेंगे तो आपका अराउंड ये 90 के आसपास ही पहुंचेगा, ठीक है, स्टार्टिंग में ही। तो आपकी टोटल वैकेंसीज कितनी है, 450, ठीक है। तो काफ़ी बढ़िया वैकेंसीज अभी इसमें खाली हैं, लेकिन 450 पूरी की पूरी आपकी जो एग्जामिनेशन होगा उससे नहीं भरी जाएगी। इसमें से आपका 50% तो प्रमोशन के बेसिस पे भरी जाएंगी और 50% आपका डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होगा। तो यानी कि आपकी कितनी होगी, 225 वैकेंसीज। जैसा कि मैंने आपसे पहले ही बोला था, अराउंड इसमें वैकेंसीज 300 के लमसम ही रहने वाली हैं। तो वैकेंसीज अभी आपकी 225 है। लास्ट वीडियो मैंने आपको बताया था 300 से ज़्यादा कैसे भी नहीं जाने की, तो 225 वैकेंसीज आपकी हैं। किसमें, IRMS के थ्रू जो आपका जूनियर टाइम स्केल होगा, ठीक है, जो कि आपका असिस्टेंट मैनेजर का लेवल होता है। क्लियर है, इतनी सी बात समझ में आती है क्या? अच्छा, ये कहाँ पे लिखा हुआ है, तो ये देखो, ये आपका जूनियर टाइम स्केल है as notified by UPSC commission from time to time, ठीक है। तो ये आपका टाइम टू टाइम यूपीएससी इसका एग्जामिनेशन लेगा, ये भी बात क्लियर आपको हो जानी चाहिए। दूसरी, दूसरी बात देखो यहाँ पे क्या लिखी है, 50% uh, by direct recruitment through the civil services examination as per the age, educational qualification and other conditions, ठीक है। यानी कि आपका अब ये एग्जामिनेशन जो IRMS का है वो कौन लेगा, यूपीएससी लेगा, और किसके थ्रू आएगा, तो cse, जो आपका सिविल सर्विस एग्जामिनेशन होता है ना, बहुत सारे बच्चे इसमें थे कि किसके थ्रू होगी ये वैकेंसी, किसके थ्रू होगी, तो ये चीज़ आपको अब क्लैरिफाइड हो गई होगी कि ये cse के थ्रू आपकी वैकेंसी भरी जाएगी जो यूपीएससी का एग्जाम होता है, और इसमें अराउंड 225 वैकेंसीज भरी जानी है आपकी, ठीक है। टोटल 450, 50% आपका डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होगा। नाउ जो प्रमोशन होना है वो प्रमोशन किसका होगा, ग्रुप बी ऑफिसर्स का होगा जो इंडियन रेलवेज में है या फिर आपका लेवल एट या लेवल नाइन पे है और रेगुलर तीन साल की सर्विस दे चुके हैं लेवल एट और लेवल नाइन पे, ठीक है। तो इनका प्रमोशन होगा टू ट्वेंटी फाइव वैकेंसीज के लिए, बाकी का डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होके आएगा। तो ऑफकोर्स यहाँ पे जो आने वाला टाइम है उसमें यूपीएससी में जो नंबर ऑफ वैकेंसीज है वो थाउजेंड प्लस ही आने वाली है अब आपकी टोटल वैकेंसीज, क्योंकि आई थिंक इस बार भी आपकी नाइन हंड्रेड प्लस ही आई है ना, तो थाउजेंड प्लस तो आराम से आएगी, इलेवन हंड्रेड तक भी जा सकती है। तो ये बढ़िया अपॉर्चुनिटी है अगर आप लोग प्रिपेयर कर रहे हो यूपीएससी सीएसई के लिए, अच्छे से प्रिपेयर करो। और I know बहुत सारे बच्चों को धक्का भी लगा होगा कि ये सीएसई से इन्होंने कैसे रख दिया, क्योंकि बहुत सारे बच्चे जो हैं वो इंजीनियरिंग बैकग्राउंड के हैं, बट स्टिल जो अभी इन्फॉर्मेशन आई है वो ये है, what can we do now. तो अभी ये सब चीज़ें आपको I hope समझ में आ गई होंगी। एंड uh, दूसरी चीज़ देखो, जो इसमें प्रमोशनल फैक्टर्स होने वाले हैं आगे कुछ टाइम पे, जैसे कि जिसका IRMS में G T G T S के लिए या फिर असिस्टेंट मैनेजर पे हो जाता है, तो उसका जो प्रमोशनल सीनियरिटी बेसिस पे रहेगा ना, वो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ होने वाली है अभी आने वाले टाइम में, because अभी न्यूली क्रिएट हुई है। और अगर आप ऊपर की वैकेंसीज देखोगे ना तो लेवल इलेवन में आपकी थर्टीन नाइन्टी फाइव वैकेंसीज हैं। देन और ऊपर जाके देखते हैं तो यहाँ पे आपकी जो नॉन फंक्शनल सिलेक्शन ग्रेड है उसमें टू थ्री टू फाइव रहेगा। खैर ये तो थर्टी परसेंटेज होता है टोटल का, हाँ थर्टी परसेंट होता है टोटल का, तो ये तो खैर अलग बात है। बाकी आप अगर सीनियर एडमिनिस्ट्रेटिव ग्रेड, ये आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, जो ए एम का होगा वो चीफ मैनेजर के लिए ही होगा, तो वो सेवन नाइन्टी वन वैकेंसीज हैं। आप मतलब देख रहे हो कि जो ऊपर लेवल पे वैकेंसीज हैं वो भी काफ़ी नंबर की पोस्ट क्रिएट की गई हैं, तो काफ़ी बढ़िया चीज़ है ये भी लेवल फोर्टीन में। तो प्रमोशन के जो चांसेस रहेंगे वो भी काफ़ी अच्छे होंगे IRMS में, ठीक है। तो एक बहुत बढ़िया यहाँ पे इनिशिएटिव है ये, इंडियन रेलवेज़ का बहुत इंतज़ार भी कराया है। खैर सेशन को यहीं पे एंड करता हूँ, कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ लेना। Thank you so much, God bless you all, take care. और ये पीडीएफ वगैरह टेलीग्राम पे डाल दूंगा, नहीं तो आप जाके डाउनलोड भी कर ही सकते हो, ठीक है, गैजेट ऑफ इंडिया से। तो एंड करूँगा। Thank you so much, God bless you all, take care and bye bye.